नमस्कार मेरे स्वाद की सहेलियों, आज हम जो recipe लेकर आए हैं, वो लाए हैं टेस्टी से एकदम छोलिया और पनीर के चावल। जी हाँ ये पुलाव आपको ज़िंदगी भर नहीं भूल पाएगा। अगर आपने एक बार बना लिया तो हमने कर लिया है तेल को गरम और उसके अंदर डाल दिए हैं हमने आठ दस काजू, जिनको हम फ्राई कर लेंगे। और काजू के साथ साथ इसमें हम डाल देंगे बादाम भी। तो दस बारह हमने बादाम भी ले लिए हैं और ज़्यादा भी ले सकते हैं। क्वांटिटी आप बेशक अपने हिसाब से ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि सर्दियाँ हैं तो हेल्दी चीज़ खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनको हम फ्राई कर लेंगे और ये देखिए फ्राई इनको थोड़ा सा डार्क कलर का तलना है तो इनको लगातार चलाते रहेंगे मीडियम हीट पर। और जब ये भुने भुने से लग जाएँ तो आप इसको निकाल लीजिए। तो ये देखिए थोड़े थोड़े भुने हुए हो गए, बाकी ये आराम से अपने तेल को सोख कर लेंगे और थोड़े से डार्क ये निकालने के बाद भी हो जाते हैं। ये हमने निकाल लिए हैं सारे के सारे काजू और बादाम। अब हम इस बचे हुए जो घी है उसमें डालेंगे पनीर के पीस। तो ये पनीर के पीस जो है हमारे डेढ़ सौ ग्राम पनीर है और डेढ़ सौ ग्राम पनीर इसलिए है क्योंकि ढाई सौ ग्राम हम सिर्फ इसमें चावल बना रहे हैं। तो जो चावल है वो हमारा ढाई सौ ग्राम है, हमने उसको भिगो रखा है आधे घंटे से। और ये देखिए जब ये पनीर तल जाएगा तो हम इस तले हुए पनीर को निकाल लेंगे। और अब ये पनीर निकालने के बाद हमने इसमें डाल दिया एक बड़ा प्याज, जो थोड़ा सा बारीक कटा हुआ है लेकिन हल्का सा लंबा भी कटा हुआ है। तो अब उसको हम करेंगे फ्राई और इसको फ्राई होने देंगे। आप देख रहे होंगे कि हमने इसमें कोई भी खड़ा मसाला नहीं डाला है। तो वो क्यों नहीं डाला है ये कारण मैं आपको बाद में बताऊंगी। और ये प्याज आधी भुन चुकी है तो इसमें हमने डाल दी है छः सात हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद थोड़ा सा और भुनेंगे और दो तीन तेज पत्ते डालकर इसका फ्लेवर बढ़ाएंगे हम। और ये देखिए जब ये भुन गया है तो इसमें हम डाल देंगे एक गिलास पानी। एक गिलास पानी डालने के बाद क्या है कि ये जो प्याज है वो अपना कलर छोड़ देगी। और ये देखिए ये हमने घर का बना हुआ गरम मसाला इसमें डाल दिया है, जिसके अंदर सारे फ्लेवर हैं, लौंग का, इलायची का और काली मिर्च का। तो इसलिए हमने नहीं डाला था क्योंकि कई लोग होते हैं वो खड़ा मसाला देखकर खाना पसंद नहीं करते, तो इसे हमने इसमें पिसा मसाला डाला है।
और आप देख रहे हैं कि नमक हमने स्वाद अनुसार डाला है और स्वाद अनुसार का मतलब है कि 250 ग्राम में दो चम्मच। और एक चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के और इसका कलर देखिए कितना सुंदर आ रहा है। तो यही कलर होगा जो खाने के स्वाद को बेहद टेस्टी कर देगा। और ये हमने लिए हैं ढाई सौ ग्राम छोलिया। मटर नहीं है ये, छोलिया है। तो छोलिए का सीज़न बहुत कम रहता है। मुश्किल से एक या डेढ़ महीने का ये सीज़न रहता है, फिर उसके बाद तो ये छोले बन जाते हैं। और इसको लगा देते हैं सीटी, क्योंकि जो छोलिया का दाना होता है वो थोड़ा पक्का होता है तो हम इसको सीटी लगा के पका देंगे। और ये देखिए कितना सुंदर हो गया है ये कलर, और छोलिया भी गल चुका है, क्योंकि चावल भीगा हुआ है और भीगे हुए चावल में कुछ ज़्यादा देर नहीं लगती है। और पनीर है या ड्राई फ्रूट है उसको तो कच्चा भी खा लो या ऐसे ही खा लो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसलिए हमें छोलिया का दाना पकाना पड़ा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट जो हमने फ्राई किए थे, और साथ में ही इसमें मिक्स कर देंगे जो 250 ग्राम हमने चावल लिया है ना बासमती वाला, उसको हमने भिगोया हुआ था, तो हम वो भी इसमें मिक्स कर देंगे। अब हम इसको चेक करेंगे कि इसका पानी कितना है, और फिर पानी देखने के बाद इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ये हमने इसमें पनीर भी ऐड कर दिया है और उसके बाद पानी भी मिला दिया है। अभी एक गिलास मिलाया है जिससे हमने नाप लिया था कि चावल हमारा किस गिलास में फिट आ रहा है। तो थोड़ा पानी हमने डाला हुआ था छोलिया के साथ उबालने के लिए, और थोड़ा सा पानी अब इसमें ऐड कर दिया है, तो थोड़ा सा और कम लग रहा है, थोड़ा सा और डाल देंगे। क्वांटिटी के हिसाब से तो एक गिलास अगर आपका चावल है तो दो गिलास पानी डालेंगे, वो आराम से बन जाता है। लेकिन इसमें हमने पहले भी ऐड कर दिया था, इस वजह से हमने बाद में कम पानी डाला है थोड़ा सा। अब इसमें लगाएंगे एक सीटी और इसको खोलेंगे एक सीटी के बाद। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि आप तो इस खुशबू के दीवाने ही हो जाएंगे। तो ये हो गया है हमारा तैयार। अगर आपको recipe पसंद आती है तो आपने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक के बटन को दबाना है, साथ में दिया हुआ एक बेल आइकन का बटन, तो उसको आपने ज़रूर दबा देना है, क्योंकि जब आप हमारा चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करेंगे, जब इतना बढ़िया खाना आपको बनाने को मिलेगा और देखने को मिलेगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। तो साथ में दिए हुए बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए और आप हर recipe का एंजॉय कर सकें। खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, आप recipe बनाने में खर्चा कीजिए, ये तो सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है, बस आपने बटन दबाना, उसके बाद आपका कोई पैसा नहीं लगना, कुछ नहीं लगना। तो मिलते हैं अगली recipe में, बाय।